नमस्कार दोस्तों, आज आप लोगों को विभिन्न देशों से भारतीय राज्य जो भी सटे हुए हैं उनके बारे में मैं पढ़ाने जा रहा हूं। स्टैटिक जीके का ये टॉपिक है और अभी तक मैंने एक भी वीडियो में स्टैटिक जीके कुछ नहीं पढ़ाया है। ये पहला वीडियो है यूट्यूब पे जो मैं स्टैटिक जीके का डालने जा रहा हूं। इसमें बनाए हुए, मेरे द्वारा बनाए गए बहुत सारे सूत्र हैं जिनसे आपको बड़े ही आसानी से याद हो जाएगा, ये ये सारी बातें याद हो जाएंगी। तो चलते हैं, समय को न बर्बाद करते हुए सीधे मुद्दे पे चलते हैं। नेपाल से जुड़े हुए भारतीय राज्य को याद रखने का सूत्र। नेपाल से जुड़े हुए भारतीय राज्य, नेपाल से जितने भारतीय राज्य जुड़े हुए हैं उनका सूत्र है उत बिहार बंगाल शिव, उत बिहार बंगाल शिव, उत बिहार बंगाल शिव। नेपाल से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र। उत बिहार बंगाल शिव, उत बिहार बंगाल शिव, उत बिहार बंगाल शिव, याद रखिएगा। उत उत्तर प्रदेश, बिहार आप समझ सकते हैं, ये तो स्टेट का नाम सीधा दिया हुआ ही है। बंगाल ये भी समझ सकते हैं आप, बंगाल खुद एक राज्य है, पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब जान लीजिए, इसके आगे चलते हैं सी। सी से एक ही राज्य आ रहा है अपने भारत में जिसका नाम है सिक्किम। उ से उत्तराखंड, जिसको उत्तरांचल भी कहा जाता है, उत्तराखंड कहिए या उत्तरांचल कहिए। तो नेपाल से जुड़े हुए भारतीय राज्य का जो सूत्र है उत बिहार बंगाल शिव, उत बिहार बंगाल शिव। क्या सूत्र है? उत बिहार बंगाल शिव, उत बिहार बंगाल शिव। फिर से याद रखिएगा, उत बिहार बंगाल शिव, ये पांच राज्य जो हैं वो नेपाल से जुड़े हुए हैं। अब इससे आगे चलते हैं, भूटान से जुड़े हुए राज्यों का सूत्र। भूटान से जुड़े हुए राज्यों का सूत्र।
भूटान से जुड़े हुए राज्यों सूत्र। इसका सूत्र है असियप। इसका क्या सूत्र है मेरे जिगर के टुकड़ों? असियप। असियप याद रखिएगा, असियप। अ सी अ प। कहने का तात्पर्य यह है कि इस हर अक्षर से चार राज्य बनेंगे और वही चार राज्य किनसे जुड़े हुए हैं? भूटान से जुड़े हुए हैं। असियप अ बराबर अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। सी बराबर आप लोगों को अच्छी तरह याद होगा, सी बराबर क्या होगा? सिक्किम। ये तो कॉमन सेंस की बात है, सी बराबर सिक्किम। अ बराबर असम, प बराबर सीधा याद हो जाएगा आप लोगों को, प सामने में आया कि याद आ जाएगा पश्चिम बंगाल। तो आप लोगों को भूटान से जुड़े हुए राज्यों का जो सूत्र है असियप, इसमें अ बराबर अरुणाचल प्रदेश, सी बराबर सिक्किम, अ बराबर असम, प बराबर पश्चिम बंगाल। ये जो चार राज्य हैं ये भूटान से जुड़े हुए भारतीय चार राज्य हैं। ये चारों राज्य भूटान से जुड़े हुए हैं और ये चारों राज्य भूटान की सीमा में सटे हुए हैं। तो आप लोग जान लीजिए कि भूटान से जुड़े हुए भारतीय जो चार राज्य है उसका सूत्र है असियप। असियप अगर सिर्फ याद रहता है तो ये चारों का चारों, ये चारों का चारों आप लोगों को राज्य याद हो जाएगा। चार राज्य को दिमाग में, इसमें समस्या ये आती है कि अगर आप ज्यादा राज्य याद करते हैं तो उसके फिर आपके दिमाग में कंफ्यूजन आने लगेगा, क्योंकि चूंकि एक राज्य कई सीमा से, कई देशों की सीमा से सटे हुए हैं, तो आपके दिमाग में हमेशा कंफ्यूजन पैदा होने लगेगा। तो उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आप लोगों के लिए मैंने ये सूत्र बनाया है, ताकि आप लोग आराम से इस सूत्र के द्वारा आराम से इन बातों को याद कर सकते हैं, बिना उलझन का याद कर सकते हैं। ठीक है, अब जान लीजिए, अब हम आगे चलते हैं बांग्लादेश से जुड़े हुए भारतीय राज्यों के सूत्र की तरफ।
बांग्लादेश बांग्लादेश से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र। बांग्लादेश से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र, बांग्लादेश से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र अब मित्र में, याद रखिएगा अब मित्र में, यह सूत्र जो मेरे द्वारा बनाया गया है अब मित्र में, नाम क्या है? अब मित्र में। अब शत्रुओं पर तो बहुत विश्वास कर लिए, अब विश्वास कहां करना है? अब मित्र में विश्वास करना है। शत्रु पर विश्वास बहुत कर लिए, अब कहां विश्वास करना है? मित्र पर विश्वास करना है। अब कहां करना है विश्वास? अब मित्र में विश्वास करना है। शत्रु पर बहुत विश्वास कर लिए, अब विश्वास कहां करना है? तो अब मित्र में विश्वास करना है। अब मित्र में, अब मित्र में अ असम, ब बंगाल, मी, बतलाइए मी से क्या हो सकता है? आप लोग खुद अपने दिमाग में दौड़ाइए। भारतीय राज्यों में मी से क्या आता है? मिजोरम। इसके अलावा दूसरा कोई राज्य आइए नहीं सकता है। त्र त्रिपुरा, में, में से क्या आएगा? चलिए दिमाग लगाइए, में से क्या आएगा बतलाइए, में से क्या आएगा? कौन सा राज्य आएगा? बच्चा भी, जो बच्चा है पांचवा क्लास का, उसको भी याद आ जाएगा। में से मेघालय आएगा। में से क्या आएगा? मेघालय आएगा। अब मित्र में ये याद रखने से आप लोगों को याद हो जाएगा। अब मित्र में मात्र ये शब्द, दो तीन शब्द है, है ना। अब मित्र में अगर आपको याद हो जाता है तो आप लोगों को बांग्लादेश से जुड़े हुए जितने भी भारतीय राज्य हैं उनके सारे सूत्र आप लोगों को याद हो जाते हैं अब मित्र में ही शब्द से। मेरे जिगर के टुकड़ों, आपका ये लेखक जी कुमार, आपका ये शिक्षक जी कुमार आप लोगों की सेवा में सदा तत्पर रहता है। मेरे जिगर के टुकड़ों, आप लोगों को मैंने विगत कई दिनों से कोई भी ऑफर नहीं दिया है जिसका मुझे मलाल है, इसीलिए आप लोगों को बहत्तर अड़तालीस घंटा के लिए, अड़तालीस घंटा के लिए इन सारे बैच पे ऑफर दिया जा रहा है। जीएस फाउंडेशन एक सौ निन्यानवे में जाकर इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। स्पेशल साइंस मात्र निन्यानवे में, स्पेशल सोशल साइंस निन्यानवे रुपया में, बिहार पुलिस जीएस सिर्फ निन्यानवे में, एसएससी जीडी निन्यानवे में। इसका बैच आप लोग को शनिवार से प्रारंभ हो जाएगा। शनिवार से ये बैच प्रारंभ हो जाएगा, शनिवार से ये बैच शुरू हो जाएगा एसएससी जीडी का सुबह में 11 बजे से। एसएससी जीडी का बैच मात्र एनटीपीसी निन्यानवे रुपया में, बिहार दरोगा एक सौ निन्यानवे रुपया में। ये भी बैच अभी शुरू नहीं हुआ है, ये भी बैच जल्द शुरू कर दिया जाएगा, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और bpsc पीटी जीएस एक सौ निन्यानवे रुपया में। ये सारे बैच आपको धुरीना ऐप पे मौजूद हैं। धुरीना ऐप पे जाकर इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। इन सारे बैचेज में से कोई भी बैच जो आपको अपनी आवश्यकता के अनुसार सही लगे उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारे कॉलिंग टीम का नंबर है, इस नंबर पे आप कॉल करके अपनी समस्याओं को सुलझा सकते हैं। मेरी पुस्तक को भी आप लोग पढ़ रहे हैं, इसके लिए सहृदय धन्यवाद कि हजारों बच्चे मेरी पुस्तक को मात्र दो दिन के अंदर परचेज किए और पढ़ रहे हैं, उनको सहृदय प्रणाम करता है। जी कुमार आपको दिल से धन्यवाद देता है। मेरी पुस्तक भी आप लोग पुस्तक वाले मेरे यूट्यूब के वीडियो पे जाके डिस्क्रिप्शन में जाके और वहां से आप पुस्तक को बाई कर सकते हैं। चलते हैं अब आगे की ओर सूत्र की तरफ। तो अब आप लोग को म्यांमार से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का मैं सूत्र बतलाता हूं। म्यांमार से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र, म्यांमार, म्यांमार से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र। म्यांमार से जुड़े भारतीय राज्य को याद रखने का सूत्र है अम्मी मना। अम्मी क्या की? मना कर दी। अम्मी क्या की? मना कर दी। अम्मी मना, अम्मी मना याद रखिएगा, अम्मी मना, अम्मी मना। और अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। मी, मैंने अभी अभी बतलाया है कि मी से एक ही नाम आता है पूरे भारतीय राज्यों में, मी से एक ही नाम आता है जिसका नाम है मिजोरम। मिजोरम आता है। म से मणिपुर आता है बेटा, मणिपुर। ना से क्या आएगा? नागालैंड आएगा। तो जान लीजिए अम्मी मना, अम्मी मना अगर आप याद कर लेते हैं तो म्यांमार से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र याद हो जाएगा। भारतीय राज्यों को, वे भारतीय राज्य जो म्यांमार से जुड़े हुए हैं उनको याद रखने का जो मेरे द्वारा बनाया गया सूत्र है वह है अम्मी मना। अ से अरुणाचल प्रदेश, मी से मिजोरम, म से मणिपुर, ना से नागालैंड। अम्मी मना याद रखिएगा, चारों अक्षर को डिस्क्राइब कर दीजिएगा और आपका काम हो जाएगा। आराम से आप लोग का काम हो जाएगा कि आप लोग से जब भी पूछा जाएगा म्यांमार से जुड़े हुए भारतीय राज्य कौन-कौन हैं, तो आप लोग अम्मी मना याद करके ये चारों राज्य में कन-, देखिए बेटा, इस, इन सूत्रों से आपको केवल एक फायदा ये होगा कि आप लोग का कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। जैसे याद तो आप लोग भी कर ही लेते हैं, किसी तरह रट्टा मार के याद कर लेते हैं, लेकिन कंफ्यूजन हो जाता है, है ना। अब ई देश से जो जुड़ा हुआ है, उ देश से जुड़ा हुआ राज्य है, उसमें मिल जाता है, मिली भगत हो जाता है, है ना, मिली भगत होता है। कई राज्य ऐसे, जैसे अरुणाचल प्रदेश है तो कई राज्य, कई देशों से, कई दूसरे देशों से जुड़े हुए हैं, अरुणाचल प्रदेश जुड़ा हुआ है। अब कंफ्यूजन हो जाएगा कि किस देश से जुड़ा हुआ है, किस देश से नहीं। लेकिन अगर आप देश का और उस राज्य का अगर सूत्र के द्वारा याद कर लेते हैं तो सूत्र तो अक्षर का है, कुछ शब्द का है, एक दो शब्द का है। ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा है कि सर हम कैसे याद करें, बहुत उलझाऊ है। ये बहुत आराम से आप याद कर सकते हैं। अम्मी मना म्यांमार से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का यह सूत्र है जिसका नाम है अम्मी मना। तो चलते हैं इससे आगे। अब हम चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र याद रखेंगे। किससे जुड़े हुए? चीन, है ना, अपन दुश्मन देश चीन। चाइना और पाकिस्तान ये दोनों कभी अपना नहीं हो सकता है। लेकिन चूंकि जीके में ये बातें मायने नहीं रखती है, जीके में सीधे से हमें प्रश्न को बनाना पड़ता है, प्रश्न को ही बनाना हमारी मजबूरी है, इसीलिए दुश्मन देश का भी कौन-कौन राज्य अपना सटा हुआ है उस देश से, ये भी हमारे लिए जानना जरूरी है और पढ़ाई के दृष्टिकोण से भी जरूरी है। तो हम चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र याद करेंगे, जो है हिमा अरुणा सिक्किम उतरा जाएगी।
हिमा, अरुणा, सिक्किम, उत्तरा जाएगी। इसको सिर्फ याद रख लेते हैं तो आपका ये झंझट हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। ये आपको चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्य हैं, चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र, चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र है। ये चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र है। हिमा, अरुणा, सिक्किम, उत्तरा जाएगी। इसके नाम में ही आपको सब स्टेट आ जाता है। हिमा, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हिमा, हिमाचल प्रदेश। मां, बतलाइए मां से कौन सा राज्य होगा? माफ कीजिए, ये मां तो होगा ही नहीं, हिमा से हिमाचल प्रदेश है, माफ कीजिएगा बेटा। अरुणा, अरुणाचल प्रदेश। सिक्किम, सीधा सा याद रख सकते हैं, सीधा सा बात है, सिक्किम का सिक्किम होगा। उत्तरा, उत्तरा का क्या होगा? उत्तराखंड या उत्तरांचल होगा। ऊपर लिख दे, चलिए उत्तरांचल, उत्तरांचल या उत्तराखंड। उत्तरा का क्या होगा? उत्तरांचल। उत्तरा का क्या होगा? उत्तरांचल। जाएगी, जा याद रखिएगा जम्मू कश्मीर, जाएगी को याद रखिएगा जम्मू कश्मीर, जा से ही पकड़ा जाएगा, है ना, इस अक्षर से आपको पकड़ा जाएगा, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर। तो जान लीजिए चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का जो सूत्र है वह है हिमा अरुणा सिक्किम उत्तरा जाएगी। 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 जान लीजिए ये चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र है। हिमा हिमाचल प्रदेश है, अरुणा अरुणाचल प्रदेश है, सिक्किम तो सिक्किम है, उत्तरा उत्तरांचल या उत्तराखंड है और जाएगी से जम्मू कश्मीर, ये याद रखिएगा आप लोग, ये आप लोगों को आसानी से याद हो जाएगा। हिमा, अरुणा, सिक्किम, उत्तरा जाएगी। यह है चीन से जुड़े हुए भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र। अब चलते हैं इससे आगे, पाकिस्तान से जुड़े हुए, पाकिस्तान से जुड़े हुए भारतीय राज्यों का सूत्र याद रखिएगा, पंगुराज। पंगुराज, ये पंगुराज अगर याद रख लेते हैं तो पाकिस्तान से जुड़े हुए जो चार राज्य हैं, पाकिस्तान से जुड़े हुए जो चार भारतीय राज्य हैं, उन्हें याद रखने का आराम से आपको सूत्र मैं दे रहा हूं। पंगुराज, पंग पंजाब, गु गुजरात, रा राजस्थान, ज जम्मू कश्मीर। ये है वो चार राज्य जो किनसे जुड़े हुए हैं? पाकिस्तान से जुड़े हुए चारों भारतीय राज्य यही हैं, पंजाब, गुजरात, राजस्थान, जम्मू कश्मीर। पंजाब, गुजरात, राजस्थान और जम्मू कश्मीर, ये चारों राज्य पंजाब से जुड़े हुए राज्य हैं, माफ कीजिएगा, पाकिस्तान से जुड़े हुए राज्य हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं कर्क रेखा पर स्थित भारतीय राज्यों को याद रखने का सूत्र। याद रखिए, विषुवत रेखा पर कोई भारतीय राज्य, कोई भी भारतीय राज्य विषुवत रेखा को नहीं छूता है। हमेशा कंफ्यूजन में बहुत बच्चा रहता है कि कर्क रेखा पर स्थित भारतीय राज्य इतना है, लेकिन विषुवत रेखा वाला मिलवे नहीं करता है। बहुत बच्चा खोजते रहता है किताब में विषुवत रेखा से कौन, एक आध बच्चा फोन करके भी हमसे पूछा है, सर कर्क रेखा वाला आप पढ़ाए थे, विषुवत रेखा वाला आप हमको नहीं पढ़ाए थे, विषुवत रेखा से जुड़ा हुआ भारतीय राज्य का सूत्र तो आप बताए नहीं किए थे। अरे भैया, विषुवत रेखा पर कोई भारतीय राज्य सटबे नहीं करता तो उसका सूत्र क्या बतला देंगे। तो कर्क रेखा पर स्थित भारतीय राज्यों का जो सूत्र है वो याद रखिएगा, मैं बतलाता हूं। कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर स्थित भारतीय राज्यों का सूत्र। आप लोग बहुत सारे बच्चे इसका सूत्र पहले से भी याद करके रखे होंगे, लेकिन मैं आपको अपना बनाया हुआ सूत्र देता हूं। गमछा झारव मित्र, गमछा झारव मित्र। बहुत सारे बच्चे पहले की किताब में जो जीके उके का किताब आता था उससे मित्र पर गमछा झाड़ याद कर लिए होंगे। तो मित्र पर गमछा झाड़ में अक्षर ज्यादा हो जाता है। और ये एकदम सटीक आठ जो राज्य हैं, जो भारतीय राज्य जो जुड़े हुए हैं कर्क रेखा से, कर्क रेखा पर स्थित हैं, तो उनका ये सूत्र है। ठीक है, ये आराम से याद हो जाएगा। ग गुजरात, म मध्य प्रदेश, छा छत्तीसगढ़, झा झारखंड, र राजस्थान, ब बंगाल, मी मिजोरम, त्र त्रिपुरा। गमछा झारव मित्र, ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश, छा से छत्तीसगढ़, झा से झारखंड, र से राजस्थान, ब से बंगाल, मी से मिजोरम, त्र से त्रिपुरा। याद रखिएगा, ये है वो आठ राज्य जो कर्क रेखा पर स्थित है। कर्क रेखा पर स्थित ये आठ राज्य हैं। मेरे जिगर के टुकड़ों, आप लोगों का सहृदय धन्यवाद मेरी किताब को इतना पसंद करने के लिए। मैं आपको सहृदय अभिनंदन करता हूं कि आपने मात्र दो तीन दिन में ही कई हजार बच्चे मेरी किताब को परचेज करके मुझे बहुत ही आनंद का अनुभव करवाए हैं। मुझे बहुत खुशी मिली कि आपको जी एस हंड्रेड परसेंट मेरी किताब बहुत पसंद आई। और मैं वादा करता हूं इस किताब का कंटेंट जब अभी तो आप खरीदे हैं, जब आप पढ़ेंगे तो मेरे बहुत बड़े दीवाने हो जाएंगे। मैं चाहूंगा कि पहले से ही जो किताब पचपन लाख घर में है, यह किताब कई करोड़ घर में पहुंचे आप लोग के आशीर्वाद और प्यार की बदौलत। तो मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए विदा दीजिए। आप अपने चहेते जी कुमार को नमस्कार, जय हिंद।